तो आज की इस video के अंदर हम जानेंगे 3 phase motor का लोड कैलकुलेशन, यानी उसका जो current होता है वो हम current कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों हम एक एग्जांपल ले रहे हैं जो कि है 5 HP की motor का। दोस्तों हमारी जो HP होती है 5 HP की motor, वो 3.7 किलोवाट की होती है। इसके अलावा दोस्तों हमको क्या क्या चाहिए, एक हमको motor में वोल्टेज चाहिए कि आखिर हम कितना दे रहे हैं। तो अगर 3 फेज दे रहे हैं तो 415 वोल्टेज दे रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों motor की नेम प्लेट पर आप देखिएगा एक पावर फैक्टर मेंशन होगा, वो पावर फैक्टर अगर नहीं मेंशन है तो आप 0.8 मान लीजिएगा। कहीं कहीं पर पावर फैक्टर की जगह कोस थीटा भी लिखा होता है। दोस्तों अगर आपको पावर फैक्टर जानना है, अगर आपकी motor की नेम प्लेट पर पावर फैक्टर नहीं लिखा है और अगर आपको जानना है कि पावर फैक्टर कैसे निकलता है, तो इसके ऊपर मैंने एक डिटेल video बना रखा है जो आपको इस video के एंड में सजेशन में दिख जाएगा। तो दोस्तों अब हम निकालते हैं ये motor का current कैसे निकलेगा। तो दोस्तों motor का जो current निकालने का फॉर्मूला होता है, current को दोस्तों आई से डिनोट करते हैं और जो फॉर्मूला होता है वो होता है दोस्तों किलोवाट मल्टीप्लाई बाय एक हज़ार divide by root three into voltage into power factor. बस दोस्तों इसके अंदर मैं ये चीज़ें पुट कर लूँगा और मेरा current निकल जाएगा। तो दोस्तों आपको एक चीज़ मैं यह बताऊं कि अगर कभी आपके पास रेटिंग, कभी-कभी ऐसी प्रॉब्लम हमारे सामने आती है कि हमारे पास जो motor की पावर जो होती है, जो motor की जो नेम प्लेट पे पावर होती है वो ओनली HP में होती है, हमको किलोवाट मेंशन नहीं होता है। तो दोस्तों हम अब HP को किलोवाट में कैसे कन्वर्ट करेंगे वो हमको आना चाहिए। तो दोस्तों जैसे आपके पास 5 HP की motor है, आपको पता है 5 HP की है, पर हमको फॉर्मूले में तो यहाँ पे किलोवाट लिखना है ना, तो 5 HP को किलोवाट में कैसे कन्वर्ट करोगे? बहुत सिंपल है दोस्तों, यानी जितने भी HP है ना दोस्तों उस HP के अंदर डिवाइड कर देना आप 1.341। अभी तो हम 5 HP कर रहे हैं तो 5 HP के अंदर 1.31 का, अगर जैसे 10 HP है तो 10 HP के अंदर 1.341, आप ये वैल्यू याद रख लीजिएगा, ठीक है। HP के अंदर 1.341 का भाग लगा दोगे तो आपका आ जाएगा किलोवाट। तो दोस्तों हमारे अभी मेरे को पता है कि अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा तो मेरा आएगा 3.7 किलोवाट। तो दोस्तों मैं इसके अंदर पुट कर दिया 3.7 किलोवाट मल्टीप्लाई बाय 1000। तो दोस्तों यहाँ पे 1000 क्यों कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं दोस्तों ताकि ये जो किलोवाट है ये वाट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों जो रूट थ्री है, ये रूट थ्री की जो वैल्यू होती है वो बिल्कुल फिक्स होती है, हमेशा रूट थ्री की जो वैल्यू होती है वो होती है 1.732। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा 1.732 इंटू वोल्टेज जो है 415 है इंटू पावर फैक्टर मैंने अभी आपको बताया, अगर आपको नहीं पता है अगर आपकी motor पे तो आप 0.8 मान के चलिए। तो दोस्तों इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो आएगा मेरा 3700, 3700। और दोस्तों नीचे मैं अगर मल्टीप्लाई करता हूं तो देखते हैं क्या आता है, 415 into one point seven three two into zero point eight. तो दोस्तों नीचे मेरा आया 575। तो दोस्तों अब मैं इनको डिवाइड कर लूँगा कि 3700 डिवाइड बाय 575 कितना आएगा और मेरी motor का फुल लोड current कितना आएगा। तो दोस्तों ये हो गया 3700 डिवाइड बाय 575। तो दोस्तों मेरी जो motor है वो मेरी motor का फुल लोड current आया 6.43 ampere. इसके अलावा दोस्तों इसी video के अंदर मैं आपको एक और चीज़ ये बताऊं कि अगर हम कोई सर्किट ब्रेकर का उपयोग करते हैं, सर्किट ब्रेकर आप समझते हैं जैसे हमारी कोई mcb हो गई या फिर mccb हो गई, mpcb हो गई, यानी जितने भी हमारे सीबी लास्ट में आते हैं ये सर्किट ब्रेकर हो गया। अगर हमको इसके जो सर्किट ब्रेकर लगाना है वो हम कितने का लगाएंगे, तो दोस्तों इसका सर्किट ब्रेकर हमेशा हमारी जो इलेक्ट्रिकल स्टडी कहती है वो जो भी हमारा जो motor का फुल लोड current है उसका हम 25% ऊपर का सर्किट ब्रेकर लगाते हैं। 25% का मतलब दोस्तों मैं इसके अंदर मल्टीप्लाई करूंगा टू फाइव का। तो दोस्तों मैं अगर इसके अंदर मल्टीप्लाई करूँ six point four three into one point two five, तो दोस्तों मेरा जो सर्किट ब्रेकर आ जाएगा वो आ जाएगा six point four three into one point two five. तो दोस्तों मेरा जो सर्किट ब्रेकर आ रहा है वो आ रहा है एट पॉइंट जीरो थ्री ampere. तो दोस्तों मेरे को एट ampere या एट ampere के ऊपर का जो मेरे मार्केट में सर्किट ब्रेकर अवेलेबल है वो इस motor पे हमको लगाना पड़ेगा। तो दोस्तों आई होप कि अब आप motor का current निकालना सीख गए होंगे। दोस्तों अगर फिर भी आपको कोई सवाल इस video के प्रति रह गया हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। यह video कैसा लगा दोस्तों video को लाइक करके जरूर बताना। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस अगर आप Hindi में देखना पसंद करते हैं आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।